गुद मॉनिंगे स्टुडेंट आइम दीपक सोनी आइम यह साइंस टीचर तोड़े आइम गूंग तु स्टार्ट अवर नेक्स टॉपिक इन चैप्र नॉम्बर सेवन इस वेरियस प्रोटेक्टिव एरियास ठीक है अब कुछ प्रोटेक्टिव एरियास होते हैं वो क्या-क्या होते हैं उनके बारे में हम लोग इसमें टॉपिक में डिसकस करेंगे ठीक है श्टुडेट तोड़ेट स्टार्ट विडवर टॉपिक वेरियस प्रोटेक्टिव एरियास प्रोटेक्टिव एरियास तो यह पांच टाइप के जो एरियास होते हैं जहां पे हम लोग क्या कर सकते हैं वेरियस प्रोटेक्टिव एरियास दो प्रोटेक्टिव एरियास श्माइयस प्रोटेक्टिव एरियास है जहां पर कि हम लोग fauna as well as flora type की जो हमारी जो species होती है वो coexist, दोनों species exist करती है, at present there are 13 biosphere reserve in India, current situation में biosphere reserve India में कितने हैं यहां पर 13 biosphere reserve ठीक है student, next है इसमें role of biosphere reserve, अब biosphere reserve के क्या roles हैं इंडिया के अंदर उसके बारे में देखते हैं, कि biosphere reserve conserve wild populations and ecosystem, जो भी हमारा ecosystem है और उसको population को कौन control करता है वाँ पर, वो हमारे biosphere reserve होते हैं, next है, it will preserve traditional lifestyle for tribals mana,lled पर d bagi जो biosphere reserve होते हैं वो क्या होते हैं tribal जो भी होते है उनके लिए क्या करते है, traditional life को क्या करते हैं उसको क्या करते हैं ठीक है? इत कंजर्व genetic resources of various domestic plants and animals, यह क्या कर सकते हैं various genetic resources of domesticated plant and animals उसको क्या कर सकते हैं यह याद रखना कि biosphere reserve क्या करते हैं conserve wild population and natural ecosystem को क्या करते हैं conserve करते हैं दूजरा traditional lifestyle को क्या करते हैं preserve करते हैं and conserve करते है genetic resources of various domesticated plant and animals ठीक है स्टुडेंट नमब सेकंड इस national park अब जो national park को होते हैं वो क्या important role play करते हैं ठीक है तो national park is the area strictly reserved for protection and conservation of wildlife जो national park होते हैं वो क्या करते हैं strictly reserved होते हैं किसके लिए protection and conservation of wildlife के लिए यह strictly reserved होते हैं here activity like forestry grazing or cultivation or not permitted मतलब यहां पर क्या होते हैं forestry के लिए grazing यह हो कटिंग के लिए और cultivation के लिए क्या होते हैं यह prohibited होते हैं या फिर not permitted होते हैं ठीक है student फिर next है no private ownership is allowed यहां पर कोई भी private ownership हम लोग allow नहीं करते हैं कहां पर तो national park में ठीक है student there are 89 national park in India जैसे कि हमारे 14 biology यहां पर जो हैं biosphere होते हैं इंडिया में तो यहां पर कितने होते हैं 89 national park in India फिर notable among the gear national park for asiatic lions हमारे जो गिर national park है जो कि गुजरात में presence हैं वो किसके लिए famous है for asiatic lions मतलब जो asiatic lions होते हैं उनके लिए presence है गिर national park next one है काजी रंगा नेशनल पार्क काजी रंगा नेशनल पार्क कहां पर रहे तो यह असाम में हैं ठीक है तो यह किसके लिए presence है राइनोसिस और यह राइनोसिस में भी कौन सी वेराइटी होती है वन सींग वाले राइसोनिस के राइनोसिस के लिए प्रेसेंट है ठीक है कघभेन नेशनल पार एड कान्ल पार कॉर्भेट नेशनल पार किसके लिए ने यह साइन्टिक फॉनह्य जो ले इसके नाम पर रखा हुए क्यूंअन तो यहाद रहा है। Corbete National Park. फिर Corona National Park, जो कि MPa और Madbe ship Again जो किसके लिए. पाइगर्स के लिए Next होता है वाइड लाइफ سन्टूरी. वाइट लाइफ सन्टूरी किसके लिए sole Os Ten एपैसि assertर. फोना के लिए जो भी सेर फोना के लिए फॉरेसिंग के लिए operation life हार्वेस्टिंग और कलेक्शन आप माइनर फॉरेस्ट प्रोड़क्ट एन प्राइबट ओनर्शिप राइट्स पर्मिटेड ठीक है यहां पर क्या होता है ऑप्रेशन आफ हार्वेस्टिंग तिमबर जो भी प्रजेंट होते हैं यहां पर जो लग हम लोग तिमबर को यूज पर प्रेशन होता है ठीक है एज लॉंग एज दे डू नोट इंटर फेर विट वैल बिंग एनिमल्स मतलब यह वैल बिंग एनिमल्स के लिए वी क्या करते हैं इंटर फियर नहीं करते हैं ठीक है तो देयराल 492 वाइड लाइफ सेंचुरी इन इंडिया में कितनी वाइड सेंचुरी जो होती है वो फूस होती है ठीक है स्टूडेट यहां पर देख सकते हैं हम लोग ऐनिमल्स ऐर्प्रीस वाइड पॉचिंग दै नैशनल एडिया थे डीक है लिए तो इसके लिए हम का कर सकते हैं कुछ प्रॉटेक्टेड एडिया सुते हैं फिर नैच्ट कह दे सेंचुरी है उनली 17 सेंचुरी सेलेक्टेट फॉर टाइगर प्रोजेक्ट लॉज्ट इन 9733 वाइ गवर्मेंट बाय तुप्रोटेक्ट टाइगर्स के लिए फ्रोटेक्ट करना है तो 17 हमने सलेक्ट कर किये हैं for protection for tigers next one is geological park geological park क्या होते हैं यहां पर देख सकते हैं geological जो पार्क होते हैं यहां पर animals and plant presents होते हैं geological parts are also called Jews हम लोग जहां पर Jew होते हैं जहां पर की animals and plant यहां पर presents होते हैं mostly फिर Jews Jews are the area where animals protected by keeping in the special cages and enclosed मतलब जूद वो एरिया होते हैं जहां पर हम लोग animals को protect करते हैं for cages and special cages के अंदर को क्या घर सकते हैं हम लोग conserve करते हैं the animals are dependent on authorities for food and daily care ठीक है यहां पर जो authorities presents होती है वो क्या करती है depend करती है किसके उपर for their authority for food and daily care के उपर यहां पर depend होते हैं यह animals ठीक है इस्टूरेंट नेक्स्ट जो important है वो है हमारा botanical garden अब botanical garden क्या होते हैं threatened species of plant and protected stored in the botanical garden जो भी thread threatened species होती है मतलब जिनकी species बहुत कम होती है उसको हम लोग क्या करते हैं यहां पर plant and protected store in botanical garden seed banks where they can be cultivated under the control condition मतलब जो thread and seed and plant होते हैं उनको हम लोग क्या करते हैं यहां पर botanical garden में क्या करते हैं उसको protect करते हैं and cultivate करते हैं under the control condition control condition में उसको क्या करते हैं यहां पर cultivated करते हैं ठीक है फिर एक छोड़ा सा topic और है कि be inform be inform का मतलब क्या है ता famous tiger reserve in India are corvette and dudva national park जिम corvette national park होता है as well as dudva national park वो कहां पर presence है यूपी में and kana and indravati in MP and simlipal in Odisha तो simlipal tiger reserve है वो कहां पर presence है यहां पर Odisha में presence है और जिम corvette and dudva national park है वो कहां है presence है यूपी and kana and indravati present in MP ठीक है student तो this is sufficient for today's class हमने इस class में क्या पढ़ा हमने इस class में various protective areas पढ़े जो की होते हैं यहां पर biosphere reserve national park wildlife centuries and geological park and botanical garden ठीक है student तो this is sufficient for today's class we will meet in our next class with next topic so keep your study and and continue class ठीक है so student we will meet in our next class with next topic so thank you so much